हमारा आज का topic है under eyes. Basically under eyes या eyes के around जो area जो skin होती है वो हमारी बाकी face की skin और बाकी body की skin से पहुँआठ दिफरेंट होती है. कैसे दिफरेंट होती है? Because ये skin जो है ये three times comparatively three times पत्ली होती है, थिल होती है as compared to rest of our facial skin. जनी के हमारे face की skin से three times ये skin पत्ली होती है. क्योंकि यह ज्यादा पत्ली होती है तो इसके इशूज भी डिफरेंट होते हैं और जल्दी भी होते हैं comparatively पार्थी स्किन के इस वर ठीक है अच्छा इसमें आज की टॉपिक में हमने दोनों चीज़े कवर कर ली है जी हां हम इसमें जो डार्कनेस है वो भी कवर करेंगे और उसके साथ साथ जो एंटाइ एजिंग या जो एजिंग से रिलेटिड हमारी आइस के अराउंड स्किन की उपर होता है उसको कैसे करेक्ट करना है उससे बचना कैसे है वो सब कुछ हम साथ ही इसमें कवर करेंगे ठी वहता है dark circles का, जी हाँ, dark circles का issue जो है वो बहुत ज्यादा common है, age related नहीं है और happy और आजकर तो भी कुछ ज्यादा ही हो गया गया है, the reason being, कि जो लोग, मतलब जैसे हमने 2 साल घर के अंदर गुजारे हैं, COVID में, और वो lockdowns चलते रहें, फिर हम घरों में रहते रहें, उसमें gadgets का use बहुत ज्यादा हो गया, gadgets मतलब आपके tablets हैं, आपके mobile phones हैं, आपके laptops हैं, और पर हमारी routines disturbed होगी, हमारे पर हमें काम पे नहीं जाना होता था, सुबा या बच्चों ने सूल, कॉलेज नहीं चाना होता था, स्टुटेंट्स बिचारे जो हैं, वो घर के अंदर रह रह रहे थे, और धर से ही पढ़ रहे थे, तो रात को या अपने leisure time, अपने free time में भ वो भी और ने online लेनी थी, तो उसका मतलब है, गाजट्स के बगएर तो पॉसिबल नहीं है, तो वो भी गाजट्स के थूर ही हो रहा था, अब ये जो इशू था, इसकी बचा से देखा गया कि बहुत ज्यादा जो है, वो dark circles की complaint आना शुरू होगी, dark circles की complaint जो है, वो इसी ये ज्यादा आना शुरू होगी, वो रुटीन ऐसी चेंज हुई, कि उस रुटीन में रहते रहते ये सब कुछ होना शुरू हो गया, अब हम आज आते हैं, कि इसके लिए हमने देखना क्या होता है, सबसे पहले होता है, कि जब लोग घर के अंदर कुछ से, अपनी रुट कोशजन होता है कि आप मुइस्टिराइज करना है, या आप कोई और सरफ लगाते हैं अाइस के रांटाय चेक होता है, तो आप सबसे पहले उसका चेंज करता हैं, या उसका क्या करना है और इसको चेंज करने कि शुरूर तो नही है, तो ज्यादा-तर लोग ये चीज़ें क को आपिखनिते ही करते हैं और वँम रेमिडी लिपी ट्रय करते हैं अब चब व वोँम रेमिडी लाग रे इस पी ठ्रै है कि हमारे dark circles रहे हैं वो बेतर नहीं हो रहे हैं वो ठीक नहीं हो रहे हैं तो फिर वो doctors के पास आते हैं अब जब आप doctor के पास आएंगे तो doctor ने basically आपकी skin का analysis करना होता है analyze करना, examine करना skin को बहुत जोरी है sometimes कुछ लोगों में यह होता है कि उनकी skin है उतनी ज्यादा extraordinarily thin होती है वैसे तो बाफ़ी की thin होती है यह तो three times जो है go three colds thinner होती है वाकिस face skin से लेकिन कुछ लोगों की face skin में thin होती है तो in cases un cases में उन लोगों की eyes around skin होती है और ही ज्यादा पतली होती है कि उसके अंदर से जो blood vessels हैं वो नजर आ रहे होते हैं और blood vessels का जो अपना कलर है जैसे veins का जो है वो blue color है, blueish new आना शुरू हो जाता है दूर से देखके वो dark लगता है और बहुत हेलो सी eyes लगती है और उसके इलावा जो है वो छोटे जो blood vessels है capillaries जो है वो red color की होती है उसका भी हुआ रहा होता है अब जब ये वाले shapes आरहे होते हैं तो दूर से देखने में एक illusion create होता है और वो illusion create होता है कि बहुत ज्यादा dark eyes है अच्छा इस तरह के जो patients होते हैं उनकी skin को यानिके dark surface को treat करने का तरीका फड़ होता है ज्यादा तर ऐसे patients को हम क्या कहते हैं वाइटमिन K क्रीम्स देते हैं जो वाइटमिन K क्रीम्स होते हैं उनमें ये अच्छी बात होती है कि वो जो stagnant blood होता है vessels में उसको move कराती है और उसकी वज़ा से आप को जो जो shade आ रहा होता है एक illusion create हो रहा होता है वो बहतर लगना शुद हो जाता है फिर एक और इस तरह से eyes होती है analysis पर हम ये देखते हैं कि patient की eyes कैसी है कैसी है तो हमें पता चलता है कि patient की eyes जो हैं वो बहुत ज्यादा halo है यानि के अंदर को धसीवी आँख है जब वो अंदर को धसीवी आँख होती है तो उससे एक illusion create होता है कि ये बहुत ही जादा dark color नजर आ रहा है ऐसे लोगों में filler को use करना बहुत अच्छा रहता है क्योंकि जब हम filler use करते हैं और उस halo को fill कर देते हैं और फिलर निचे भी लगता है और सम्टाइम्स हमने यहां पर भी लगाना होता है ताके आय जो है वो ज्यादा open और ज्यादा खुली रगे और वो अंदर को धसी भी ना लगे जब वो द्रसी में लगती है तो आपको डार्क में लग लगती है अब हम आजाते हैं कि कुछ लोगों में dark circles रहे हैं कैसे होते हैं वो सिरफ और सिरफ brown color की discoloration या pigmentation ही होती है यालि कि proper brown color की pigmentation ही होती है ऐसे लोगों में हम ढूटता आइवान भी यहां पर सेफ होता है वह भी हम आराउन डाइस चो हुआ है तो यह तो हूगा हमारे पास कि अगर आपके डार्क सरकल्स हैं तो आपने क्या करना है अब मैं आपको कुछ dark circles के हवारे से home remedies बता रही हूँ, home remedies में सबसे top के ओपर जो आती है that is coffee, आपने कुछ भी ने करना, आपने ये करना है कि आपने coffee ले लिया, coffee का जो powder होता है, घरों में available होता है, आप हम यूज कर रहे होते हैं, उसमें आपने बिलिकुल few drops, यानि कि हमें थिक पेस्ट बनानी है, हमें पानी की तरह उसकी runny consistency नहीं करनी है, तो आपने उसकी थिक पेस्ट बनानी है, आप वितना powder लेंगे, उसी के हिसाब से आपने देखके उसके अंदर few drops डाल लेंगे ताके वो mix भी हो जाए और एक पेस्ट बन जाए, उसको आपने आराम से यह आपने अलका नीम गरम पानी लेके, कॉटन को उसके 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 उसको उतारना है एक रगर रगर के आपने बिल्कुल नहीं उतारना, क्योंकि अगर आप ऐसे करेंगे तो आपकी आईस की skin बहुत जादा dry और आपको damaged पील होगी उसके बाद एक और बहुत अच्छी चीज जो है खीरे कर जूस, खीरे कर जूस होता है उसके अंदर कोई irritation कॉस करने वाही चीज नहीं होती है प्लस उसके अंदर vitamin E बहुत ज्यादा होता है और यह help करता है आपकी यह जो dark surface है इनको कम करने में और आपकी आईस को freshen up करने में तो आपके कुछ नहीं करना आप खीरे को अच्छी तरह पानी से दोलें पानी से बाश करने के बाद पर उसको ड्राय कर लें ड्राय करने के बाद उसको कल्दुकश करने और ग्रेट करने के बाद उसका आप पानी चाने अब आपके पास एक फ्रेश और प्योर क्यूकंबर अपिर आप मेंने नीम गरम पानी में podr आपने नी कॉल्टिक करे इसको उतार देना है आपने कोई चीज लगा नी लिखने हैं और नाहीं आपने उताराई है अने इसके इलाव क्या होता है Korean tea, क्योंकि बहुत अच्छा और बहुत अंटा ऑंकुटिंग होता है Green tea भी बहुत अच्छी जरी पहुत और इसके लिए नहीं ही जैसे से आप beg reservoir पानी गर्म करते तो Green tea γ्यें रिए, union बनाएं अठी पानी में धा निकालेशे में और थंडाब देखें लगा देना है all around your eye और इसको लगा रहने दे और तकरीवन आदे बंटे के लिए लगा रहने दे और फिर इसको हलके नीम दरम पानी से आप उतारते हैं अच्छा आपको मैं थोड़ा से लिवताना चाहती हूँ कि मुव्मेंट क्या होनी चाहिए जिसके थूँ आप कोई भी चीज लगाएंगे जो भी चीज आपने लगानी है उसको आपने इस तरह से लगाना है outward and round ठीक है outward and round आप इसको लगाएंगे जब आपने पुए कोई application लगानी है उसके लिए भी आप इसको इसको उसको ओस करेंगे और अगर जिसरा मैं आपको उटा लगानी है और आप लगाना चाहते हैं या चीज उताना चाहते है Einam भी चीज उतारना है तब यही तरिका रखना है कि छोटी उनली के उपर जो भी लिया वो लिया और उसके बाद उसको आउट और ग्राउंड किया ऐसे ऐसे भी आप लगा सकते हैं जैसे कोई सरम लगाना है वो आप इस तरह से भी लगा सकते हैं कि अच्छा अब मैं आपको बताती हूँ कि हमारे पास चीजे क्या क्या हैं जैसे मैं आपको बताया कि सबसे पहले तो वाइटमिन C जो है वो इसके लिए बहुत अच्छी रहती है तो वाइटमिन C जो है ये वाइटमिन C का सरम में आपको दिखा ली हूँ इस सरम इस वेरी बेस्ट है और ज्यादा तर लोगों को लगता है कि इसके नहां से ड्राइबी हो जाती है अराउंड आइस तो यह दोनों चीजें कॉंबाक करेंगा ठीक है उसके बाद मैं आपको दो कंसिस्टेंसी के अंदर वाइटमिन C लिखा रहे हैं ठीक है यह 5% है और यह 15% है हम ऐसे भी कर सकते हैं कि हम 5% यानिके low potency से शुरू करें और high potency पर जाएं और ऐसे भी कर सकते हैं कि high potency पर जाएं स्टार्ट करें और लो पोटेंसी से उसको मेंठेल तरहें ठीके अच्छा उसके बाद यह आपको वाइटमिन के की क्रीम निखा रही हूँ यह बहुत काम की चीज है क्योंकि जैसे मैं आपको बताया कि जिन लोगों की स्केल बहुत ज्यादा पतली होती है उसके अधर से वैस नजर आरे होते हैं और उन वैसल का ही जो है वो एक इलूजिन कर रहा होता है पिग्मेंटेशन का उन सब लोगों के लिए वाइटमिन के बहुत अच्छी है ठीके अच्छा उसके बाद जो है जिन लोगों की स्किन पतली होती है अरांड आइस उसके अंदर एक और है जो कि स्किन बनाते है वो यही है तो यह बहुत जज़दा बहुत जयादा है और बहुत अच्छा रहता है कि आप इसको ख़यराई उन लोगों को जिनकी स्किन बहुत ज्यादा थिन होती है अरांड इस ठीक है अच्छा अब मैं आपको दिखाने लीए हूं ड index की कुल्स तो यह सेफ हैं. यह लि Celtic On a का नो दोना का मैंने ही इसुरूसां की समय हैाँ आप अरांड इसे हमाइविक हैं, सब ठाल कि बाहिए हैं अब आज़गे हैं के बहुत अइसा होता है कि सब कुछ कर लिए तिए किया कर लिए समटाइम्स तो यह होता है कि पेशेंट एलीममेक होता है एसकी वज़ेंट लिग लग्दाइस बहुत जाधा होते हैं इसलिए जब पेशेंट हमारे पास आता है तो हम उसके कुछ रिवायर टेस्क्ट बिह कराते हैं जिसमें पर डाद एधा है हमोगरोबन नबर बाद आजा वितमिन बी में उसके बादा जो के बहुत diligent में आता है उसके एहल रहा हम हाँ क्या है में एपकुरा कि देखिड झी हमारी बहुत की सब्लीक चेंटीश। तो इसका बेतर होगा तो definitely हमारे जो डार्क सरकल्स है वो बेतर रह सकेगी कि तो यह हो गया बहुत सारी लोग अधिन को सप्लीमेंटेशन की जरूरत होती है कि तो साथ में हम खाने के लिए ठैस कर वाने लिए और आप डेते लिए ठैस्ट कराने के लिए बार के लिए ग्यांच जिस अब नहीं ठीक हो रहा है अगर ठीक नहीं हो रहा है तो हम क्या करते हैं सबसे पर सबसे बेस लाइन आप सबच लेए या सबसे इनिशन चीज हम करते हैं that is serum infusions जब आप कोई चीज दगाते हैं तो उसकी absorption एक हद तक हो सबती है 100% absorption उसकी नहीं हो पाती है लेकिन जब हम infusions देते हैं medicine की तो उससे यह होता है कि जो आपकी absorption होती है वो के कहते हैं many folds बढ़ जाती है और जब वो इतनी अच्छी होती है तो फिर आपको result भी सादा मेंता है प्लस जिन लोगों की eyes जो है वो proper pigmented brown color की discoloration होती है उन वे हम यह भी चाते है कि जो dead layer of skin है वो उतरे वो भट जाए जिस वकर वो उतरती है तो applications की absorption भी अच्छी होती है और यह method itself भी आपको result देता है ठीक है उसके बाद आजाता है कि और हम क्या करते है इसके इंद आजाता है carboxy therapy, carboxy therapy में oxygen जो है वो इंफ्यूज की जाती है eyes के round जब वो इंफ्यूज करते हैं तो आप देखेंगे कि obviously एक बहुत ली अच्छा और fresh look और fresh आपकी skin को जो है वो एक क्या कहते है look मिलेगा और वो इस ब्राउन कलर की discoloration है ठीक है तो उसके बाद आजाता है कि हम क्यूंके साथ साथ एजिन की बात भी कर रहे हैं एजिन आराउंड थी skin ठीक है पढ़ने का चांस भी होता है, fine lines तो वो होती है, जो कि बिल्कुल आप में करिंगल शिफॉन की कपड़े की करा जो आपको नजर आज़ा हो, और जो wrinkles होते हैं वो आपको एक्स्प्रेशन के साथ पढ़ रहे होते हैं, कि आप भज रहे हैं, खा रहे हैं, तो साथ में आपको wrinkle पढ़ रहे हैं, इन सब चीजों से अगर हम बचना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत स्रूरी होता है कि timely आप anti-aging eye pre-instorm है, भो लगाना शुरू करते हैं, अब मैं आपको दिखाने लगी हूँ, एक ही ए, age character eye serum, यह जो serum है, यह चार चीजों के लिए काम करता है, ठीक है, इसके अंदर fine lines है, wrinkles है, dark circles है, और fluffy eyes, ठीक है, इन चार चीजों के लिए काम करता है, और brilliant है, किसी भी skin type वाले को आप लिए दे सकते हैं, बहुत ही excellent product है, outstanding results देता है, और maintenance के लिए भी आप इसको use कर वा सकते हैं, ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद में आपको दिखा रहे ह पतली होती है, और age और time के साथ धलकना शुरू हो जाती है, तो हम tightening जाते हैं, अब जो मैं आपको दिखा रहे हूं क्रीम यह जो है, यह basically tightening करती है, यह eyes के around आप लगाना शुरू करेंगे, तो यह tightening करना शुरू करती है, या आपकी skin को maintain कराने में बहुत सद़ हैं, बहुत स fine lines बहुत सारी हो रही होती है, age के साथ, time के साथ, तो फिर यह फिलर वाली प्रीम मैं आपको दिखा रही हूं, यह फिलर वाली प्रीम बहुत जबरदस्त रहती है, और यह हम यूज करवा सकते हैं as a maintenance fee or as a treatment fee, लेकिन याद रखें कि जिस वकर आपको wrinkles पढ़ चुके हैं औ अब फिर आप doctor के पास आएंगे, तो फिर चीजें लगा के हम उसको delay नी कर सकते हैं यह चीजें लगा के उसको correct नी कर सकते हैं और उसकी correction जो है, वो definitely किसी ना किसी procedure के तूर ही करनी पड़ती है, अब हम आज आते हैं कि procedures को हैं क्या-क्या होते हैं इस जगह के उपर, सबसे बड़ी चीज को यह हो रही होती है कि ज्यादा तर लोग जो होते हैं यह बहुत common ही देखा गया है कि पफी आइस बहुत रहना शुरू जाते हैं यह मोटे-मोटे पफ्स बने वे होते हैं आई के नीचे और वो रहते हैं हर वकत, यह age related होते हैं और इसको खतम करने के लिए पफ करने के लिए injections होते हैं जीके I'm not talking about fillers, I'm not talking about any brightening injections, मैं बात कर रही हूँ, डी-puffin injections एठीके यह इंजेक्शिन लगाते हैं तो जो पुफी एरिया होते हैं वो बुफी होजाते हैं जब आप इसको डीपफ करते हैं तो आप देखें लिए की फूरे का पूरा लोखी चेश हो जाएगा और जो पुफी आइज हमें बुरी लग रही होते हैं वो गवर हो जाएं गवर है क्या फाइलराणिक आसिड पर इन्जेक्ट कर सकते हैं आइस के अराउंड यहां तक और इस्ते क्या फाइटा होता है कि जो फाइट भाली पाली फाइन लाइन सोती है प्रेंकल शिपॉन के कपरी की तरह वो जो है वो घवगे ठीके जी, उसके बाद आजाते हैं थ्रेड्स, सम्टाight new Gelasi कोफिम करते हैं उसके आज़ाबगे लाख्स ज़ाएं स्कूलिध में और उससे आपको बहुत परफ पड़ेगा उसके बाद हम आचाते हैं और क्या चीज हम करते हैं आप सब ने उसका नाम सुना होगा और फिलर्स हम यूज करते हैं किसलिए कि हम चाहते हैं कि अगर यहां पर डैफ है आँके अंदर बुद्धस कही हैं उसको हम कवर कर लें और उसके साथ साथ सम्टाइम्स ही होता है कि बहुत ज्यादा ड्राइ पार्च्ट स्कें होती है कुछ लोगों की नासे और पती ही बहुत होती है तो हम आपको अप्लिकेशन से ही स्टार्ट कराएंगे लेकिन अगर अगर अप्लिकेशन यूज करने के बावजूद या सप्रिमेंट यूज करने के बावजूद जो है वह में फार नहीं पड़ता तो फिर ओवियसली हम क्लिनिकल बेस्ट प्रोसीजर जो है उनकी तरह चाह सकते हैं